नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सोनाली और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कानपुर हिंसा मामले में SIT की बड़ी कार्रवाई पर Baba biryani वाले को गिरफ्तार किया जा चुका है। कुछ दिन पहले जब जफर हयात हाशमी से पूछताछ हुई थी तो क्राउड फंडिंग के मामले में उन्होंने Baba biryani वाले का नाम लिया था और इसी पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे साथ जुड़ गए हैं कैपिटल टीवी के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, SIT का बड़ा एक्शन।
देखिए, ये कानपुर हिंसा के बाद इन लोगों के ऊपर कार्रवाई होनी ही थी। जफर हयात हाशमी ने जो नाम लिए थे और जो धीरे-धीरे कानपुर हिंसा की परतें खुलती जा रही थी कि इसमें कितना बड़ा कॉन्स्पिरेसी किया गया था। जुमे की नमाज के बाद अचानक से हिंसा नहीं हुई थी, उसमें धीरे-धीरे जो परतें खुली है उसमें पता चला कि इससे पहले बैठकें हुई थी। बैठकों के समय इन लोगों ने पूरी प्लानिंग की थी कि कैसे हिंसा भड़काया जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप के जो चैट सामने आए थे उसमें भी पता चला था कि कैसे कैसे लोगों को जोड़ा गया, मुस्लिमों के दुकानों को बंद रखने के आह्वान किए गए और उसके बाद अचानक से इन लोगों ने पथराव शुरू किया और हिंसा भड़क गई। पहली साजिश तो यही पता चली, उसके बाद धीरे-धीरे नए-नए नाम आने लगे और उन नामों में बाबा मुख्तियार यानी Baba biryani वाले बाबा मुख्तियार का नाम आया, मोहम्मद अशी का नाम आया। यानी जो कानपुर में अवैध तरीके से जमीनों पर कब्जा किए हुए है, कुछ बिल्डर है जो मुस्लिम मोहल्लों में इनेमी प्रॉपर्टी पर कब्जा किए हुए है, उन लोगों का नाम सामने आया। तो Baba biryani शॉप जो है, दुकान जो उसकी है, उस पर पहले से ही कानूनी दांव पे चल रहा था, उसके ऊपर नोटिस जारी किया जा चुका था इस हिंसा के मामले से पहले से, क्योंकि वो जमीन जो है वो जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा किया गया है और उस पर जो दुकान बनाई गई है। तो बाबा मुख्तियार का जो नाम आया था उसमें ये था कि जो लोग इकट्ठे किए गए थे वो सिर्फ कानपुर के नहीं थे, यहाँ तक कि उन्नाव से, आसपास के इलाकों से लोगों को बुलाया गया था और इन लोगों को पैसा दिया गया था पत्थरबाजी करने के लिए। तो जब ये सामने आने लगे तो SIT ने इन लोगों को नोटिस भेजा, जांच की, बाद में इन लोगों को बुलाकर पूछताछ की थी और अब जब सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया, साफ हो गया कि इसका नाम ही नहीं है बल्कि ये मुख्य आरोपी के तौर पर है, तो उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। अब धीरे-धीरे कानपुर हिंसा में कुछ और नई परतें खुलेगी, क्योंकि बाबा मुख्तियार एक दुकान ही नहीं चलाता है बल्कि एक बड़ा प्रॉपर्टी डीलर भी है, बिल्डर भी है और उसके साठ-गांठ दूसरे बिल्डरों से है। तब जो बिल्डिंग का कारोबार, बिल्डर जो है कानपुर के, जिन लोगों ने उस धंधे के आड़ में इस तरह की हिंसा को प्रायोजित किया है, अब उसके ऊपर कार्रवाई शुरू होगी। पहली गिरफ्तारी हुई है तो बाबा मुख्तियार के गिरफ्तारी के बाद अब ये पता चल गया है कानपुर के हिंसा फैलाने वालों को, उन जिहादियों को ये बड़ा सबक है एक तरह से कि योगी आदित्यनाथ की कार्रवाई अभी रुकी नहीं है। मीडिया से गायब होने का मतलब ये नहीं होता है कि खबर नहीं बन रही है तो कार्रवाई नहीं हो रही है। अभी भी कार्रवाई जारी है और हाशमी अभी भी हिरासत में जो है पुलिस की, उसके से जांच पड़ताल जो हो रही है उसमें नेशनल और इंटरनेशनल दोनों स्तर पर जो कॉन्स्पिरेसी की जा रही थी उत्तर प्रदेश के लेकर खासकर, क्योंकि इन लोगों का टारगेट अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद सबसे बड़ा टारगेट जो जिहादियों का है वो है सीएम योगी आदित्यनाथ, क्योंकि इन लोगों को लगता है कि पीएम मोदी के बाद सीएम योगी जो हैं वो बड़े स्तर पर उभर रहे हैं और इन लोगों को खौफ इसी बात को लेके है कि जिस तरीके से पीएम मोदी ने इन जिहादियों को, कट्टरपंथियों के ऊपर लगाम लगाया है, उसी तरह का लगाम सीएम योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में लगा रहे हैं। तो अब जो कानपुर में हुआ, प्रयागराज में हुआ, वो दूसरे जगह पर दोहराए न जाए, इसके लिए एक बड़े प्लान किए गए हैं और उसी प्लान का हिस्सा है कि SIT एक एक करके जड़ों तक पहुंचने की कोशिश कर रही है कि इसमें कौन-कौन इन्वॉल्व है।
जी राजीव जी, SIT के रडार पर और लोग भी हैं, तो क्या लगता है जब धीरे धीरे परतें खुलेंगी तो और बड़े नाम खुलासे होंगे?
बिल्कुल, अभी और नाम आएगा सामने और सबसे ज्यादा जो सख्त कार्रवाई होनी है इन कानपुर के बिल्डरों के ऊपर होनी है, क्योंकि वहां पर एक बहुत बड़ा अवैध कारोबार है और अभी बुलडोजर चलना शुरू ही हुआ है कानपुर में। तो अवैध कारोबार जो जमीन पर कब्जे का है उसका पैसा इन्हीं गलत कामों में लगाया जाता है, क्योंकि इनके पास दो रास्ते होते हैं। एक तो ये गुंडों को पालते हैं ताकि अवैध जमीन पर जो कब्जा किया जाए अवैध तरीके से, उसके लिए इन लोगों को गुंडे के सहारे की जरूरत होती है, और दूसरी तरफ ये उन्हीं गुंडों का इस्तेमाल धर्म के नाम पर दंगा फैलाने के लिए करते हैं। तो इतने जो अवैध कारोबार वहां पर चल रहे हैं, उस अवैध कारोबारियों के ऊपर अब योगी का बुलडोजर चलेगा और इसीलिए इन लोगों ने बौखलाहट में सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना शुरू कर दिया, हाई कोर्ट का सहारा लेना शुरू कर दिया, जबकि अगर इनके पुराने रवैये, पुराने जो बयान हैं वो सुनेंगे तो इन लोगों ने लगभग ये घोषणा कर दी थी कि भारत में कानून व्यवस्था पालन का पालन करने के लिए और कानून को लागू करने के लिए जुडिशियरी भी है जो सरकार के अंदर में है, जुडिशियरी पर इनका भरोसा नहीं है। लेकिन जब इनकी जरूरत पड़ती है तो जुडिशरी के पास पहुंचते हैं, न्यायपालिका के पास पहुंचते हैं। अभी भी जो जमीयत उलेमाए हिंद ने याचिका दायर किया है वही बुलडोजर को रोकने के लिए किया गया है। और वो बुलडोजर किसके ऊपर चल रहा है? Baba biryani जैसे लोगों के ऊपर चल रहा है, जफर हयात हाशमी जैसे लोगों के ऊपर चल रहा है, जो पहले से ही गुनाहगार हैं और गुनाह उनका तत्काल का नहीं है, पुराना है। पुराने समय से जिस तरीके से राजनीतिक संरक्षण लेकर अभी तक ये कारोबार करता रहा है, उसी के ऊपर बुलडोजर चलना है। तो अब इनकी बौखलाहट उसी तरीके से सामने आ रही है जिस तरीके से अखिलेश यादव के सामने आ रही है, समाजवादी पार्टी के नेताओं के सामने आ रही है। क्योंकि ये साठगांठ जो गुंडा और पॉलिटिशियन का साठगांठ था वो अब दरकता हुआ दिखाई पड़ रहा है योगी आदित्यनाथ की सरकार में। अब इन दोनों के उसी कोलूजन का परिणाम अभी सामने दिखाई पड़ा था कि अरबों की प्रॉपर्टी, करीब करीब 89 जो एनिमी प्रॉपर्टी है कानपुर के अंदर, उस पर इन्हीं लोगों का कब्जा है। अब वहाँ ऊंची ऊंची इमारतें बना दी गई है, जो कि जिसका कस्टडी है वो सरकार के पास, कस्टोडियन के पास होती है। और वो मामला सामने तब आता है जबकि कोई उसका वारिस सामने आता है और वो दावा करता है कि ये प्रॉपर्टी हमारी है, उसके लिए कानूनी प्रक्रिया का पालन करना होता है और सरकार फिर उसके सारे सबूत के बाद उसको समर्पित कर सौंपती है। लेकिन यहाँ पर दूसरा मामला चल रहा था, सरकार उन्हीं की, प्रशासन उनका और बिल्डर भी उनका। ये पैसा देते थे पॉलिटिकल पार्टियों को, या ज़्यादातर समाजवादी पार्टी के साथ इनका बहुत नज़दीकी संबंध रहा है और इसलिए समाजवादी पार्टी आज परेशान है, क्योंकि उसके समर्थकों के खिलाफ योगी आदित्यनाथ की कार्रवाई चल रही है। तो Baba biryani के बाबा मुख्तियार, अभी तो ये शुरुआत है, अभी इस शुरुआत को आगे देखना है कि किन किन लोगों का नाम सामने आता है और वो लोग एक एक करके जेल के सलाखों के पीछे होंगे।
राजीव जी, एक पैटर्न देखा गया है कि जब भी अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलता है तो अखिलेश जी को मिर्ची लगने लग जाती है।
अखिलेश जी को तभी मिर्ची लगती है। इसमें एक और मामला सामने है और जो बात साफ तौर पर कह देनी चाहिए कि अखिलेश जी को परेशानी तभी होती है जबकि बुलडोजर मुस्लिमों के खिलाफ चलता है। ऐसा नहीं है कि हर बुलडोजर के बाद अखिलेश यादव सामने आते हैं। कई जगह पर जो अवैध निर्माण के खिलाफ बुलडोजर चलाए गए हैं उस पर अखिलेश यादव या उनकी पार्टी के किसी नेता की टिप्पणी नहीं आई, लेकिन जब मुख्तार अंसारी के खिलाफ चलाया जाएगा तो अखिलेश यादव कहीं ना कहीं से एक परोक्ष तरीके से भी बोलना शुरू करेंगे। उसी तरीके से जब कानपुर में बुलडोजर चलाया गया तो अखिलेश यादव के नेताओं, अखिलेश यादव का खुद का ये बौखलाहट सामने आने लगती है। जब प्रयागराज में चलाया गया, जब सहारनपुर में चलाया गया, बुलंदशहर में चलाया गया, तो उस समय जब जब किसी मुस्लिम के खिलाफ चलाया जाता है, यानी कि उसके अवैध निर्माण हो या फिर उसके खिलाफ कोई बड़ा मामला सामने आया हो और उसकी संपत्ति को कुर्क किया गया हो, उसके ऊपर बुलडोजर चलाया गया हो, तभी अखिलेश यादव और उनके टीम के लोग सामने आते हैं, क्योंकि उनको राजनीति करनी है उत्तर प्रदेश में मुसलमानों की, और मुसलमानों की राजनीति करने के लिए मुसलमानों के सौ गुनाह को वो माफ़ करने के लिए तैयार हैं। उनको कहीं भी उनके अंदर गलती नहीं दिखाई पड़ती है। अगर वो गलत भी है तो उसको किसी न किसी तरीके से वो चाहेंगे कि वो सही साबित हो जाए। और यही वजह है कि अब कुछ समय में ही समाजवादी पार्टी के नेताओं की प्रतिक्रिया शुरू हो जाएगी। भले ही जो स्थितियां अभी सामने चल रही है उसमें मीडिया में बहुत खबरें ज़्यादा इन चीज़ों के लिए नहीं आ रही है, लेकिन प्रतिक्रिया आनी शुरू हो जाएगी कि योगी सरकार टारगेट कर रही है मुसलमानों को। और ये टारगेट करने वाली जो बात है इनकी, वो सिर्फ इनके टारगेट में है, जो ये टारगेट करके रखे हुए हैं कि इस समुदाय के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, अगर हुई कार्रवाई तो उसके बाद हम लोग सड़कों पर उतर जाएंगे। तो ये स्थिति उत्तर प्रदेश में है, लेकिन इन चीज़ों का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब सीएम योगी आदित्यनाथ सख्त हो गए हैं, इन जो सियासी बवाल से बहुत दिनों से निपट रहे हैं और इनका दूसरा कार्यकाल है उसमें पहले से भी ज़्यादा सख्त रुख उनका दिखाई पड़ रहा है, जिसमें वो इन माफियाओं के खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे, दंगाइयों और जिहादियों के खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया राजीव जी तमाम अपडेट के लिए। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, कानपुर हिंसा में आरोपी baba biryani वाले को गिरफ्तार किया जा चुका है। आपको बता दें, क्राउड फंडिंग का उन पर आरोप था। पत्थरबाजी से लेकर दंगाइयों के खाने पीने से लेकर सबकी फंडिंग baba biryani वाले ने की थी। अब SIT की जांच में और लोगों के नाम सामने आएंगे। इस खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। कैमरामैन रवि के साथ मैं सोनाली, कैपिटल टीवी।